फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे, अपने घर में एकदम सुरक्षित होंगे। तो आज का मौसम ना बहुत अच्छा है। तो जैसे कि अब फेस्टिवल चालू होने वाले हैं, जैसे सबसे पहले तो रक्षाबंधन, पंद्रह अगस्त ये सब आएंगे। तो मैं ना जब भी, भी फेस्टिवल स्टार्ट होते हैं ना, तो मैं अपने पूरे घर की ना डीप क्लीनिंग ज़रूर करती हूँ। तो आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ अब किचन से। तो सोचा चलो किचन में आज मौसम भी ठीक है, इतनी गर्मी भी नहीं है, तो मैंने सोचा पहले आज ना किचन को ही मैं क्लीन करती हूँ। तो कैसे मैं अपने किचन को क्लीन करती हूँ तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अभी ना किचन में जैसे खाना वाना बनाया था तो कुछ बर्तन साफ़ हो गए थे और किचन की हालत देख लीजिए, कुछ पड़े हुए हैं सिंक में, मतलब गैस स्टोव सारा ही सारा का ऐसे ही पड़ा हुआ है। तो सबसे पहले ना जो एक दो तीन बर्तन उसमें पड़े हुए थे मैं उन सबको पहले साफ़ कर लूँगी। तो उसके बाद ही मैं पहले बर्तनों को सेट करके ना उसके बाद ही इसमें कुछ साफ़ सफाई करने की सोचूंगी, क्योंकि सिंक में बर्तन पड़े रहेंगे और आप साफ़ सफाई में लगेंगे ना तो वो भी अच्छा नहीं लगेगा। तो जब हम अपने रूम की या भी किचन की या बाथरूम की क्लीनिंग करते हैं ना, तो मैं तो पहले सोच में पड़ जाती हूँ कि मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ। तो उसके बाद ना मैं हमेशा से यही करती हूँ कि जब भी मैं किचन में आती हूँ ना साफ़ सफाई करने के लिए, तो सबसे पहले मैं डिब्बे चेक करती हूँ कि उसमें क्या ऐसा सामान है जो यूज का है। जैसे हम भूल जाते हैं, बहुत सी बार होता है कि हम भूल जाते हैं, या बहुत मैं डेट वगैरह भी देख लेती हूँ कि कुछ सामान ऐसा है कि जिसकी डेट वगैरह निकल गई है तो उसे चलो फेंको। बहुत बार होता है ना हम लोगों के साथ। तो ये सब डिब्बे मैंने ना एक एक खाना करके मैं साफ़ करूँगी, क्योंकि ये ऐसे ही किचन जो है ना हमारा ऐसे ही बना हुआ है, मतलब लकड़ी वकड़ी का कुछ सिस्टम नहीं है इसमें। तो मैं ऐसे ही सेट अच्छी तरह से रखती हूँ। तो चारों तरफ से ना मैं एक एक खाना करके, ये नहीं कि मैं सारा को मतलब कबाड़ा आप निकाल लो, डिब्बे विब्बे सारे निकाल के रख लो, उसके बाद आप करो, तो ना ऐसे आपका जो किचन है बहुत ज़्यादा मैसी लगेगा। आप एक एक चीज़ को पहले एक लाइन से सेट करते जाइए। तो वो डिब्बे मैंने रख दिए। तो पहले मैंने सोचा कि जो मेरे बर्तन वाले डिब्बे छबड़ा है ना, छबड़ा ही बोलते हैं इसको हमारे यहाँ, तो आपके यहाँ पता नहीं क्या बोलते होंगे। तो पहले मैं इसको पूरी तरह से क्लीन करके साफ़ करके इसमें बर्तन सेट कर देती हूँ, क्योंकि ये आप बर्तन देख रहे हो ये पूरी जगह घेर रहे थे पूरा, इसलिए पूरा घिर रहा था। तो अगर ये पूरा घिरा रहेगा तो मैं डिब्बे विब्बे धो के ना कहाँ लगाऊंगी। तो मैंने सोचा पहले मैं अपने बर्तन सेट कर लेती हूँ। यहाँ हो गए हमारे बर्तन सेट। बर्तन सेट होने के बाद फिर से लगते हैं हम अपने दूसरे काम में। तो फ्रेंड्स यहाँ लग गई हूँ मैं डिब्बों को साफ़ करने के लिए। तो ना पहले जब आप इस तरह से डिब्बे धोएं ना साफ़ करें, तो पहले अपने ढक्कन को हमेशा कस के लगा लीजिए, जो क्योंकि उसमें जो भी सामान होगा ना, अगर ढक्कन ढीला होगा तो वो मतलब उसमें पानी चला जाएगा, तो वो सारा सामान जो भी होगा, आपकी दाल वगैरह कुछ भी रखे रहते हैं, वो सारी वेस्ट हो जाएंगी, ख़राब हो जाएंगी। तो ये देखिए मैं इस तरह से ना मतलब जो बर्तन वाला कूचा होता है उसी उसी से हमेशा साफ़ कर लेती हूँ। वैसे तो मैं अपने बर्तन वो डिब्बे वगैरह ऐसे गंदे नहीं होने देती हूँ, मैं करती रहती हूँ, लेकिन फिर भी ना कहते हैं जब हम डीप क्लीनिंग करते हैं तो डीप क्लीनिंग में ये सब आता ही आता है। तो मैं पहले सोच रही छोटे बड़े डिब्बे ऐसे हो जाते हैं ना, तो मैं एक लाइन से लगा रही थी, तो उन सबको पहले सूखे कपड़े से, फिर उससे भी सूखे कपड़े से पोंछ पोंछ के पोंछ पोंछ के, ये क्या होता है ना इस तरह, क्योंकि अब ना बारिश के सीज़न होने लगे हैं तो इसमें ना सीलन सी अजीब अजीब से हो जाते हैं। तो इसलिए जितना अच्छी तरह आप इनको साफ़ करके रख दोगे ना, मैंने देखो बारी बारी से ना हर एक लाइन वाले जो डिब्बे थे वो सब इस तरह से खाली कर लिए हैं और पोंछ लिए हैं। वैसे तो छोटे छोटे से छोटे छोटे से कॉकरोच भी आने लग गए, वैसे इस पर लकड़ी का कोई सिस्टम नहीं है, लेकिन पता नहीं कहाँ से कॉकरोच आ जाते हैं। तो देखिए मैंने जो मुझे लगा था कि इसमें यूज मतलब कोई सामान ख़त्म हो गया या वे मतलब वो सुरेरी सी होती है वो भी बहुत सौ में ना बैठ गई थी, तो मैंने सोचा चलो यार अब ये यूज़ करना नहीं है, इसको नहीं है फेंकना है, अब नया नया लेके आना है। तो सारे डिब्बों को मैंने इस तरह से साफ़ करके मैं रखती जाऊँगी और थोड़ा पानी निचोड़ जाएगा, उसके बाद इनको साफ़ कर लूँगी कपड़े से। तो यहाँ ना मेरी दो मेरी दो अलमारी जो थी वो तो मेरे डिब्बे वगैरह लग के सब सेट हो गई हैं। उसके बाद ना मैं इधर आ जाती हूँ। इसमें ना ज़्यादातर मैंने सोचा मैं इस जो ये मेरे मतलब मैं इसमें जैसे सब्जी वब्जी लेके आती हूँ ना, तो वो उनमें मैं वॉश करके हमेशा से रखती हूँ। तो मैंने इसको ना यहाँ पे सेट कर दिया है, क्योंकि मैंने हर एरिया में ना इस तरह से सामान लगाया है हर खाने में कि आपको दालें वगैरह चावल वगैरह एक ही उससे लेना पड़े। और जो आपका कम यूज़ का सामान होता है ना, जिसे हम कभी-कभी जो यूज करते हैं उसे हम कभी-कभी मतलब जैसे कि कुछ चीज़ें होती हैं ऐसी, जैसे कि बो कफ वगैरह होते हैं, वो भी ना मैंने डिब्बों में भर दिए हैं, वो आपको दिख भी रहे होंगे, क्योंकि गेस्ट जब ज़्यादा आते हैं तो मैं तो ही निकालती हूँ बाहर। अगड़म जगड़म ऐसा कोई मेरा आइटम अभी मेरे पास है नहीं किचन का। मैं बहुत चीज़ लेने की सोचती हूँ, फिर सोचती हूँ यार मैं इतना सारा अगड़म झगड़म इकट्ठा कर लूँगी तो स्लिप पे जगह नहीं रहेगी ना, है ना। और देखिए रेंट का घर है, रेंट के घर में आप इधर दीवार पे कुछ लगाओ इधर पर, वो भी ठीक नहीं रहता है। काम ऐसा करिए जो आपको भी अच्छा लगे और दूसरे आदमी को भी अच्छा लगे। तो मेरे सारे खाने मैंने ऐसे धीरे धीरे से धीरे धीरे से साफ़ कर लिया है। तो ये देखिए मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मेरे सारे घर की चीज़ें क्लीन हो जाती हैं ना। और पता है हमेशा हमेशा से ही मैं अपने हर मतलब मेरे को शौक़ रहा है कि मेरा जो भी घर हो, मैं जहाँ भी रहती हूँ, मैं हमेशा से ऐसे इसी तरह से क्लीन रखती हूँ। उसके बाद देखिए नीचे से तो सारा कुछ मैंने सेट कर दिया था, अब ऊपर स्लिप स्लिप पे जो थोड़ा बहुत जो पानी सा जैसे गिर जाता है ना, उसको मैं साफ़ करने लग गई थी। फिर मैं ना इस पे ऊपर चढ़ गई, मैं कहा चलो लगे हाथ इस खिड़की को भी साफ़ कर देते हैं। तो मैं पहले तो इसको खोल रही थी, लेकिन ये ना जाम हो गई है क्योंकि बारिश होने लगी है, तो बारिश की वजह से लकड़ी जो फूल जाती है। तो मैंने कहा वे ऐसी गंदी भी नहीं थी उधर की साइड, तो मैंने उसे उस तरह से ही साफ़ कर दिया है। फिर यहाँ पे मैं गैस स्टोव को साफ़ करने जा रही हूँ। मैंने कहा इससे ना पूरा साबुन का कूचा लगा लगा के लगा लगा के तब मैंने इसे साफ़ किया है।
तो देखिए फ्रेंड्स, सारा कुछ मेरा हो गया है क्लीन। और यहाँ देखिए मैंने स्लिप पे जो थोड़ा बहुत भी पानी था वो भी मैंने इधर मार दिया है। और उसके बाद देखिए जो मैन किचन की जो विंडो है उसको भी मैंने क्लीन कर दिया है। और ये पोलोथीन ना मैं इसलिए रखती हूँ, जैसे हम किचन में कोई सब्जी वगैरह बनाते हैं ना तो उसकी छींटे जाती हैं। तो किचन तो हो गई है पूरी तरह से सेट। उसके बाद नीचे ना चुप चुपा चुप चुपा सा कुछ हो गया था, सब सामान खलाया निकाला तो वो सब उस तरह से गिरता है ना तो हो जाता है। उसके बाद मैंने इसे वाइपर से मार दिया। उसके बाद मैंने इसमें देखिए पोछा मार दिया। तो ये सब मेरा किचन हो गया एकदम बढ़िया बढ़िया।
एकदम चमाचम हो गया है और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मेरी घर की चीज़ें एकदम साफ़ सुथरी होती है ना, मुझे बहुत ज़्यादा संतुष्टि मिलती है। अब एक बात मैं आप लोगों से बोलना चाहती हूँ ना, जैसे दो चार भाई बहन कुछ ऐसे कमेंट्स करते हैं, मैं आपको बताती हूँ, एक अकेली बंदी कैम जब वीडियो बनाते हैं तो कैमरे को अच्छी तरह से सेट करना, फिर ऊपर नीचे देखना कि कैमरा मतलब जो चीज़ हम दिखाना चाह रहे हैं वो क्लियरली आपको दिख रही है कि नहीं दिख रही है। तो यानी आप ये समझ लीजिए कि एक वीडियो बनाने के लिए ना, जब हम यूट्यूब पे आते हैं कुछ करते हैं तो आदमी सत्तर किलो का होता है तो साठ किलो का रह जाता है। बहुत मेहनत होती है यूट्यूब पे। उसके बाद भी कुछ लोग लाइक नहीं करते हैं। लाइक से ही ना तो कोई पैसा मिलता है ना कुछ मिलता है, लेकिन हाँ हम लोगों को ज़रूर प्रेरणा मिलती है कि हम और ज़्यादा अच्छा करें, यानी हमारा काम आप सबको पसंद आ रहा है तो हम कुछ और अच्छा करें। एक होता है ना कि जब हम किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो वहाँ के बॉस को अगर हमारा काम अच्छा लगेगा तो हम लोगों को भी खुशी मिलती है कि हम लोग जो मेहनत कर रहे हैं वो आप लोगों को अच्छी लग रही है। थोड़ा वीडियो थोड़ा कट गया था बीच में, इतनी गर्मी में इस तरह से करना मतलब ये हमारा एक ड्यूटी है, हम ये नहीं कह रहे। तो प्लीज़ आप लाइक कर दिया करो, लाइक करने से कुछ नहीं होता। और दो दो चार एक दो बंदे ही हैं मेरे हमेशा डिसलाइक वाले, वो मुझे पता है वो कौन है, पर मुझे कोई शिकायत नहीं है यार। मैं आगे बढ़ रही हूँ और आप लोगों का सपोर्ट मुझे मिल रहा है, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। आप लोगों का साथ है ना और ऊपर वाले का हाथ है, तो फिर किसी आदमी की मुझे कोई टेंशन नहीं होती है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। उससे पहले ना मैं आपको एक चीज़ दिखाऊँ, किचन की वो दिखाऊँ आपको किचन कैसा हो गया।
तो फ्रेंड्स देख लीजिए मेरा किचन कितना सुंदर लग रहा है और कितना चमक रहा है ना। वैसे तो आप रोज़ ही देखते हैं मैं इसी तरह से रखती हूँ, लेकिन पूरा चीज़ क्लीन हो गई है ना, सारे डिब्बे चमक गए, सारे ऊपर से नीचे जो भी सामान था वो सब मैंने चमका दिया है। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आपको कैसे लग रहा है प्लीज़ बताना।
इस वीडियो को करते हैं एंड। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो इसी तरह से अच्छे अच्छे वीडियोस मैं लाती रहूँगी। जब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय, खुदा हाफिज़, अपना ध्यान रखना सब लोग।